नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं ग्रैंड Dharma Sanmarg. कौड़ी जो माँ लक्ष्मी को अत्यंत प्रिय है और ऐसा माना जाता है कि कौड़ी भी समुद्र मंथन से ही निकला था और इस कौड़ी से आप तमाम तरह के प्रयोग कर सकते हैं, टोने टोटके भी किए जाते हैं जिससे धन के जो परेशानी है वो दूर हो सके। आज हम आपको माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए, धन प्राप्ति के लिए कौड़ी का वो सिंपल सा कौन सा उपाय करें जो आप अपने घर में खुद से कर सकते हैं, आज हम आपको यही बताएंगे। देखिए, वैसे तो कौड़ी बहुत कलर में आते हैं और मेन है उसमें सफ़ेद, ब्राउन यानी भूरा, पीला और चितकबरी। इन्हें माँ लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो पूजा में इस्तेमाल होता है वो होता है पीला कौड़ी। अगर आपको पीला कौड़ी ना मिले, सफ़ेद कौड़ी मिल जाए, अब आप पीला कौड़ी ढूंढ के नहीं मिल रहा है, तब क्या करेंगे? तब इस कौड़ी में थोड़ा सा हल्दी से हल्का सा कलर कर दें या फिर आप केसर से हल्का सा पानी में डाल के उससे कलर कर दें, उससे भी काम हो जाएगा। तो चलिए अब जानते हैं वो विशेष प्रयोग जो आपको जीवन में कभी धन की परेशानी नहीं होने देगा। देखिए, पीला कौड़ी वैसे तो धनतेरस के दिन ही आपको लेकर आना है, कम से कम ग्यारह ले आइए क्योंकि प्रयोग इसके बहुत सारे होंगे और अगर पिछले साल का आपके पास पड़ा हुआ है तो लाने की आवश्यकता नहीं है। क्या करेंगे आप, माँ लक्ष्मी की जब पूजा कीजिएगा धनतेरस के दिन या दीपावली के दिन, आपको जिस दिन भी मौका मिले उसी दिन प्रयोग करें। उस दिन एक लाल रंग का कपड़ा या पीला कपड़ा जो भी आपके पास है माँ लक्ष्मी के सामने रखें। लाल कपड़ा ज़्यादा अच्छा होगा। अब इस कपड़े पर कम से कम पाँच कौड़ी रखिए। पाँच नहीं है आपके पास मान लेते हैं तो आप दो भी रख सकते हैं और माँ से आप प्रार्थना करें। इसके बाद आप रख कर वहाँ को अर्पित कर दें और दीपावली के दिन इसको बांध कर अपने धन वाले स्थान पर रखें। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और धन की कमी नहीं होती, यानी आपको तय समय पर धन मिल ही जाता है दैव योग से। ये चीज़ें आपके साथ होती हैं। एक सबसे जो बड़ा उपाय है जो हमेशा ही लोग करते हैं वो है, कई बार क्या होता है घर में सुख शांति समृद्धि लगता है कहीं खो गया है, तब ऐसे में माँ लक्ष्मी को आप कौड़ी अर्पित करें और साथ में आप दो हल्दी की गांठ अर्पित करें। वैसे आप एक ही जगह प्रयोग करना है, अगर आप इस प्रयोग को करना चाहते हैं तो उस प्रयोग को एक ही बात है, दोनों एक साथ ही आप कर लें। तब ऐसे में आप माँ के सामने एक कपड़ा रखिए, वही लाल वाला, उसमें जो आपने कौड़ी रखी है उसमें दो हल्दी की गांठ भी रख दें।
और एक रुपया का सिक्का रखें। इसको बांध कर आप अपने पास सुरक्षित रख लें। इससे जीवन में संपन्नता बढ़ती है, सुख शांति आती है। कई बार क्या होता है, आपको लगता है जैसे किसी ने तन तांत्रिक क्रियाएँ आपके ऊपर कर रखी है, या आपको लगता है जैसे निगेटिव एनर्जी बहुत आपके आसपास के वातावरण में हो गया है, आप परेशान हैं, अच्छे सपने नहीं आते, बार-बार लोग बीमार रहते हैं घर में, तब इन सभी चीज़ों से छुटकारा पाने के लिए आप इस धनतेरस के दिन या दिवाली के दिन एक प्रयोग करें। आप एक लाल रंग का कपड़ा लें, उसमें कम से कम एक कौड़ी या ग्यारह कौड़ी, आपकी इच्छा है, बांध लें। अब इसको घर के मुख्य दरवाजे पर, आप ग्रिल है, आपके दरवाज़ा है, चौखट में कड़ी होगी, उसमें बांध दीजिए। कोई भी नकारात्मक ऊर्जा आपके घर में प्रवेश नहीं करेगा और आपको बुरी नज़र से भी आप बचे रहेंगे। वैसे अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो आप पीला कौड़ी को, वैसे छेद वाला कौड़ी भी मिलता है, आप उसको ले आइए और बच्चों के कमर में या गले में पहना दें। छोटा-छोटा कौड़ी आता है बच्चों के लिए, खासकर वो तैयार होके ही आता है। इसको पहनाने से बच्चों को नज़र नहीं लगती। वैसे अभी तो स्टाइल है तो बड़े लोग भी चाहें तो कलाई में लाल धागे में पहन सकते हैं या पीले रंग की कौड़ी। आप इसको एक तरह से ताबीज है, आप स्टैंडर्ड स्टाइल से भी पहन सकते हैं। बुरा नज़र, बुरे नज़र दोष से आप बचे रहेंगे और इस धनतेरस या दीपावली के दिन ये उपाय आप घर में ज़रूर करें, या आप चाहें तो जैसा हमने कहा मुख्य दरवाजे पर आपको लटकाना है। और अगर चाहते हैं कि धन की कमी कभी ना हो, तब माँ लक्ष्मी को अर्पित करने के बाद वहाँ से एक कौड़ी उठा लीजिएगा और आप अपने पर्स में या पॉकेट में हमेशा रख सकते हैं। इससे एक तो नज़र दोष से बचेंगे, बरकत बढ़ेगी, धन आता रहेगा। ये आपके लिए ज़्यादा एक खुशी वाला समय मान के चलिए कि आपके जीवन में आ जाएगा। घर के पूरब दिशा में या उत्तर दिशा में, याद रखिए पूरब उत्तर दिशा या उत्तर दिशा में जहाँ कुबेर का स्थान होता है, अगर एक कौड़ी आप मिट्टी में गड्ढा करके दबा देते हैं या आप कहीं भी छिपा देते हैं कौड़ी को, तो ऐसा माना जाता है कि धन की कमी नहीं होती है। यह टोटका धनतेरस की रात में करने का विधान है, आप चाहें तो ज़रूर करें। हमने आपके साथ बहुत सारे टोटके के बारे में बातें की है और भी जारी है हमारी चर्चाएँ। देखिए कई बार क्या होता है जीवन में आप चाहते हैं कि कुबेर देव बहुत प्रसन्न हो, तब ऐसे में आप चाहें तो उत्तर दिशा में हरे कपड़े में बांध कर भी ये पीला कौड़ी छिपा कर रख सकते हैं। लेकिन कौड़ी आपको एक ही लेना है, ज़्यादा लेने से फ़ायदे नहीं है। एक के जितने आपको बेनिफिट मिलेंगे उतने ही मिलेंगे ग्यारह के भी, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि देखिए हर जगह अवेलेबल भी नहीं होता, लेकिन कौड़ी का विशेष प्रयोग भी होता है। तो आइए जानते हैं वो विशेष।
प्रयोग क्या है? देखिए, आपको धनतेरस के दिन आप पीली कौड़ी जब खरीद कर लाइएगा तो माँ लक्ष्मी के सामने इसको रखिए। लाल रंग के कपड़े पर एक, पाँच या दो भी रख सकते हैं, ग्यारह भी रख सकते हैं। इसके बाद इस पर आप थोड़ा सा सिंदूर अर्पित करें, ठीक है। अब यहाँ इस कौड़ी के साथ एक सुपारी रखें, कमल गट्टे का बीज रखें, लाल गुंजा रखें, आप एक दो करके लिए, और इसके साथ ही आप इसमें हल्दी की दो गांठ रखें और माँ लक्ष्मी के सामने रख दें। अब इस पर आप धूप दीप दिखाइए। अब इस पोटली को आप बांध कर अपने गले में, अगर आप व्यापारी हैं तो, अगर आप घर में चाहते हैं तो अपने धन वाले स्थान पर रखें। ये आपके लिए ज़्यादा शुभ फल देगा और जो दरिद्रता योग है जीवन में उसको समाप्त करता है। तो ये उपाय आप करें। वैसे दीपावली की रात्रि में जब घर में दिया जलाइएगा, जो मुख्य दिया होगा उसमें कौड़ी रखकर या गोमती चर चक्र जो होता है उसको ही रखकर जलाइए। ये जो जीवन में दरिद्रता है उसको समाप्त करता है, आपके रुके हुए कार्य बनते हैं, आपका व्यापार में आपको लाभ होता है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि आप जॉब करते हैं, प्रमोशन नहीं हो पा रहा, आप जॉब जॉब के लिए प्रयासरत हैं, आप जॉब नहीं मिल पा रहा, तब ऐसा माना जाता है कि इस धनतेरस के दिन एक प्रयोग करना चाहिए। माँ लक्ष्मी के मंदिर में दीपावली के दिन अगर आप ग्यारह कौड़ी ले जाकर अर्पित करें तो इससे भी आपको जो प्रमोशन योग हैं या जॉब प्राप्ति के योग हैं बनने लगते हैं। तो ये सिंपल सा उपाय है, लेकिन ये जीवन में बड़े चमत्कार करते हैं। और जो लाल कपड़ा है उसको आप बांध कर संभाल कर रखिएगा। ये माँ लक्ष्मी को अत्यंत प्रिय है। कई बार आपको पैसों की बरकत नहीं होती, आप चाहते हैं कि पैसे खूब आएँ, तब धनतेरस से दीपावली तक किसी भी दिन छोटी कन्या को बुलाकर बतासे और दही खिलाइए या फिर खीर खिलाइए। ऐसा करने से भी धन की जो परेशानी है वो समाप्त हो जाती है। फिलहाल विदा लेंगे। हर हर महादेव।